अस्सलाम वालेकुम। आज के इस स्पेशल टेक्नोलॉजी podcast सेशन में हमारे स्पेशल गेस्ट जो कि अपने करियर में फाइव टाइम गोल्ड मेडलिस्ट और वन टाइम सिल्वर मेडलिस्ट रहे हैं। इसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ साउथहैम्पटन में आप रिसर्च नोवेलिटी अवार्ड विन कर चुके हैं। अमेरिका में आप अमेरिकन ऑयल केमिस्ट सोसाइटी में, जहाँ पे आपने एम I T के स्टूडेंट्स को बीट किया, उनको आउटक्लास करके आपने रिसर्च अवार्ड विन किया। इसके अलावा आप डिफरेंट Elsevier के जर्नल्स में आप एडिटोरियल बोर्ड मेंबर्स हैं, हाई इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल्स के। तो यानी बहुत ज़्यादा अचीवमेंट्स हासिल करने वाले हमारे आज के very special very talented guest doctor Syed Awais Ali Bukhari साहब, हम welcome करते हैं डॉक्टर साहब आपको और आपका बहुत शुक्रिया कि आज के सेशन के लिए आपने हमें टाइम दिया।
सर सबसे पहले आपको अस्सलाम वालेकुम और हमारी ऑडियंस को अस्सलाम वालेकुम, और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है ना मुझ जैसी ना चीज़ को कांटेक्ट किया और इस काबिल समझा कि आप इस, अपने इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं। तो thank you very much to you and all your team.
Sir, honour for us, thank you so much. Doctor साहब, आपके इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान में आप किस जगह से हैं, आपका जो इनिशियल जो एजुकेशन का जर्नी है वो कैसे स्टार्ट हुआ और अभी आप किस स्टेज पे हैं अपने करियर के?
सर मैं basically I was born and raised in Lahore, मैं लाहौर से ही बिलोंग करता हूँ और बेसिक जो मेरी एजुकेशन है वो भी लाहौर से है और मैंने comsats university islamabad Lahore campus से ही टू थाउजेंड टेन में B S C chemical engineering की और उसमें एक जिस तरह हर इंसान की ज़िंदगी में एक टर्न ओवर आता है, वही मेरे ज़िंदगी में एक टर्न ये था कि मैं डेस्कॉन ऑक्सीकेम में बेसिकली फील्ड की जॉब कर रहा था। तो हमारी मैं मतलब हमारे जो एक्स चेयरमैन और हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं जिनका मैं नाम लेना चाहूँगा, जिसमें डॉक्टर मोइनुद्दीन गौरी साहब थे और प्रोफेसर असदुल्ला खान साहब, क्योंकि मैं उन लोगों के साथ मैंने फाइनल ईयर प्रोजेक्ट भी किया, उनका स्टूडेंट भी था, तो उन्होंने कहीं पे जज करके रखा हुआ था कि इस स्टूडेंट में कोई पोटेंशियल है फर्दर आगे बढ़ने का, तो they are the one who actually offered me. और उसके बाद मैंने कॉमसेट्स को as a faculty member join किया। जस्ट uh, मैं मैंने अभी इंडस्ट्री ज्वाइन ही की थी, मुझे कोई गालबन एक माह मतलब मैंने अभी फर्स्ट सैलरी नहीं ली होगी उस इंडस्ट्री से, तो मुझे इन्होंने कॉल कर करके कहा कि आप जो है ना कॉमसेट्स में एज ए फैकल्टी के लिए अप्लाई करें। और एक और चीज़ थी कि मैं मेडलिस्ट था अपने बैच का, तो उधर से फिर एक जर्नी स्टार्ट हुई फैकल्टी में आना, रिसर्च के बारे मतलब अगर आप मुझे ये कहें कि मुझे रिसर्च अलिफ बे का भी पता है तो वो मुझे बिल्कुल भी नहीं इस चीज़ का कोई आइडिया था। फिर जो हमारे डॉक्टर मोइनुद्दीन गौरी साहब हैं और जो प्रोफेसर असदुल्ला खान साहब हैं, इन्होंने ही उस टाइम पे ना university technology Petronas specially interviews आके कंडक्ट करती थी और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स जो है ना वो इधर से लेके जाती होती थी मलेशिया के लिए। तो उसका हमारे कॉमसेट्स इस्लामाबाद में इंटरव्यू जारी था, जिसमें इन्होंने ही हमारे जो चेयरमैन और हेड ऑफ डिपार्टमेंट उन्होंने मुझे रिकमेंड किया और मैं M S C by research in chemical engineering के लिए सेलेक्ट हो गया और दो हज़ार ग्यारह में मैं मलेशिया चला गया। फिर that was a very long journey, जो कि एक सात साल की जर्नी थी, जिसमें तीन साल का मास्टर्स था जो कि M S C by research था। और आपको पता है M S C by research जो है ना वो कुछ ना कुछ टाइम ले लेता है। और उस M S C by research के बाद फिर मैंने पी एच डी स्टार्ट की टू थाउजेंड फोर्टीन में, जो कि टू थाउजेंड एटीन में जो है वो ख़त्म हुई। फिर मैं बीच में जो है वो बर्नो यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के faculty of mechanical engineering department में चेक रिपब्लिक में एज ए विजिटिंग रिसर्चर भी थोड़ा अर्सा गुजारा। फाइनली फिर मैंने कॉमसेट्स को रीजॉइन किया टू थाउजेंड एटीन में आफ्टर my P H D. तो उसके बाद से सर फिर ये अल्लाह ताला ने बड़ी रहमत की, बहुत नवाजा और <clears throat> उसमें फिर डिफरेंट अवार्ड्स हैं और अभी तक जो है माशाल्लाह अपनी रिसर्च में लगे हुए हैं। लेकिन अगर कोई मुझे कहे कि मेरा इस रिसर्च फील्ड में मेंटर कौन है, तो मैं वही कहूँगा कि मुझे इसमें लाने वाला और मुझे परखने वाला है वो ये दो लोग ही हैं, प्रोफेसर डॉक्टर असदुल्ला खान और डॉक्टर मोइनुद्दीन गौरी।
हाँ जी, डेफिनेटली बहुत बड़े नाम है ये एकेडेमिया में। डॉक्टर साहब, आपका research achievements, number of research achievements है, लेकिन let's go to the core of your research.
जी
P H D में आपकी जो रिसर्च का टॉपिक था वो क्या था?
सर, पीएचडी में बेसिकली मैंने एक रिएक्टर डिज़ाइन किया था जिसको अदर वर्ड्स कहने के हाइड्रोडायनेमिक कैविटेशन रिएक्टर कहते हैं, और इससे डिफरेंट बायोफ्यूल्स की प्रोडक्शन और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, मतलब इन चीज़ों में इसकी जो है ना वो यूटिलाइजेशन हो सकती है। तो it was really a breakthrough कि इससे पहले ये ख़ास तौर पे जो हमारा मलेशियन रीजन है उसमें इस तरफ किसी का ध्यान भी नहीं गया था। तो मुझे बल्कि पूरा एक साल लगा जस्ट अपने उस इक्विपमेंट की डिज़ाइनिंग की फाइनलाइजेशन पे, जब जिसकी वजह से मुझे मेरा एक साल ज़्यादा लगा पीएचडी में। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस टॉपिक की वजह से अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा, डिफरेंट अवार्ड्स भी इस इस टॉपिक को मिले।
इस रिएक्टर की डिज़ाइनिंग पे। उसके बाद इसी इसी रिएक्टर की डिज़ाइनिंग और मुझे अमेरिका तक में जो है ना वो अवार्ड के लिए बुलाया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो मतलब इस इस टॉपिक की वजह से, मतलब ये मेरा बेसिकली मेरा जो रिसर्च फील्ड है वो तो यही है, renewable energy, green house gas emission, waste minimization, carbon footprints. But basically जो मेरा टॉपिक था वो एक रिएक्टर डिज़ाइन करना था। और फिर उस उसके बाद यही जो रिएक्टर है इसके ऊपर मैंने दो पेटेंट्स फाइल किए और अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम बी डब्ल्यू केमिकल्स, ये शेखुपुरा रोड पे है लाहौर में, इन्होंने ही मेरे से टेक्नोलॉजी जो है ना उसमें इंडस्ट्रियल अकेडमिया कोलैबोरेशन करके मैंने उनको भी यहाँ पे ये प्लांट लगा के दिया है। और उनको उनका जो एक जिसको कहते हैं रिएक्शन टाइम था वो पहले let suppose four hours था उनकी प्रोडक्ट के लिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह वही रिएक्शन टाइम अब कम होके जैसे वो अपनी प्रोडक्ट जो है वो दस मिनट में बना के और कितनी एनर्जी भी सेव कर लेते हैं और एनवायरनमेंट को भी सेव कर लेते हैं।
ज़बरदस्त डॉक्टर साहब, ज़बरदस्त अचीवमेंट है ये कम्युनिटी सर्विस के हवाले से भी और आपका जो रिसर्च प्रोफाइल बिल्डिंग के हवाले से भी। डॉक्टर साहब, कोई ज़बरदस्त कोई चैलेंज बताएं जो आपको आया हो रिएक्टर डिज़ाइन के हवाले से और उसको आपने ओवरकम किया हो।
सर सबसे बड़ा चैलेंज था लैंग्वेज बैरियर, क्योंकि मैं उस टाइम मलेशिया में था, ठीक है। अब जो आपका वेंडर आपके सामने बैठा होता है जिसको आपने बताना है कि ये मेरा डिज़ाइन है और इसको क्या बनाना है, ठीक है, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि उनको इंग्लिश नहीं आती थी और मुझे चाइनीज़ नहीं आती थी क्योंकि वो चाइनीज़ वेंडर थे। वो इस, इतनी को मतलब ऊपर से जो मेरी सुपरवाइज़र थी वो मलेशियन थी, उनकी ज़ुबान मल्ले थी। तो उसमें एक ये चैलेंज आया कि जो हमने उसमें पंप के डिज़ाइन को दिए हुए थे और और प्लेट्स के डिज़ाइन दिए हुए थे, वो जो डिज़ाइन थे वो गलत आ गए, जिसकी वजह से एक छः महीने का और डिले हमारे उसमें स्टार्टअप हो गया कि हमने मटेरियल कोई और कहा गया था, हमें उन्होंने मटेरियल कोई और लगा दिया और due to certain temperature pressure conditions वो इक्विपमेंट में जो ना वो लीकिंग स्टार्ट हो गई। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना वो चैलेंज था उस टाइम में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना हमने इस चीज़ को मतलब उस टाइम पे ओवरकम कर लिया। बाकी उसके अलावा चैलेंजेस तो आपको पता है रिसर्च फील्ड में बेबहा थे, वो मैं आगे आपको इस चीज़ में बताऊंगा कि इस चीज़ को भी कैसे ओवरकम करना है बीइंग अ रिसर्चर।
जी डॉक्टर साहब, आपका इंटरेक्शन एशियन स्टूडेंट्स के साथ और यूरोपियन स्टूडेंट्स के साथ और अमेरिकन स्टूडेंट्स के साथ रहा है, तो क्या कैसे इनका जो रिसर्च आउटपुट है उसको आप कैसे कंपेयर करते हैं तीनों को, और रिसर्च प्रॉब्लम सॉल्विंग के हवाले से कि इनका एटीट्यूड में क्या आप कंपेयर करते हैं?
सर सर एक चीज़ तो ये है कि जो अमेरिकन रिसर्चर्स है ना, they are working actually on problem solving। उन उनका ये नहीं है कि हमने पेपर पब्लिश कर दिया और उसके बाद पेपर को रख दिया और नहीं, उनका फोकस है पेटेंट्स की तरफ। ठीक है, आज हमारे पास कोई भी कोई भी चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, ये व्हाट्सअप है, वाइबर है, ये जूम पे इस टाइम हमारा एक सेशन चल रहा है, या उसके अलावा आप देखें जो हमारी एक डेली लाइफ में हम लोग जो भी कोई सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं या कोई भी चीज़, ये बेसिकली इसके पीछे अगर आप देखें तो ये किसी ना किसी पीएचडी स्टूडेंट का रिसर्च प्रोजेक्ट था जिसको उसने पीएचडी में उस पर रिसर्च किया है, फिर उसको पेटेंट करवाया है और वो फिर दुनिया के लिए मार्केट में आई है उसकी पेटेंट की बुनियाद पे। तो ये चीज़ मैंने एक चीज़ नोट की है कि यू एस के जो लोग हैं उनका रुझान ये है कि उन्होंने दुनिया को कुछ देना है, ठीक है, उन्होंने अपनी प्रोडक्ट कमर्शलाइज करनी है, उसको पेटेंट करवाना है, नंबर वन ये चीज़ है। अच्छा, अब इस तरफ मैं आता हूँ यूरोपियन साइड पे, तो यूरोप में जो है ना वो मिक्स सा मतलब इन्वायरमेंट है। यूरोप का इन्वायरमेंट जो है ना वो उसकी कमर्शलाइजेशन की तरफ से इतना नहीं है, लेकिन उनका उनमें यह है कि हम इंडस्ट्रीज़ के प्रोजेक्ट लें और इंडस्ट्रीज़ की छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें। मतलब उनका विजन दुनिया के लिए नहीं है। Let suppose जी मैंने एक आई बी एम का प्रोजेक्ट ले लिया या मैंने किसी केमिकल कंपनी का प्रोजेक्ट ले लिया, उनकी थोड़ी सी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उनसे पैसे पकड़े और जो है ना आपकी जो है ना आपके पीएचडी स्टूडेंट की फंडिंग भी होगी और फिर आगे चल दी है। ठीक है, अब मैं इधर आता हूँ एशियन कल्चर में, जिसमें एशियन कल्चर में मैं जो आपको बेसिकली कहता हूँ जिसमें कोरिया हो गया, जिसमें चाइना हो गया, जिसमें मलेशिया हो गया, मेन ये एक एशियन कंट्रीज हैं। इनमें मैंने प्रॉब्लम देखने में ये आई है कि ख़ास तौर पर जो सुपरवाइजर्स हैं, ठीक है, हालांकि वो खुद यू के, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका से पढ़े हुए हैं, लेकिन पता नहीं इधर आके उनके रिसर्च एटीट्यूड को क्या हो। मैं मैं एक चीज़ मानता हूँ, रिसर्च नाइन टू फाइव की जॉब नहीं है। आप बैंक में जॉब नहीं कर रहे, आप कोई किसी फार्मेसी पे दवाई नहीं सेल कर रहे, आप कोई फार्मासिस्ट नहीं है, आप रिसर्चर हैं। और रिसर्चर का तो मैं कहता हूँ, हमेशा कहता हूँ, काम ही फाइव के बाद स्टार्ट होता है, ठीक है। और ड्यूरिंग रिसर्च जो है ना, आपके ऊपर बहुत सारे मूड स्विंग्स भी आते हैं।
ये नहीं है कि आप रिसर्च कर रहे हैं तो आपका पांचों दिन एनर्जी का लेवल सेम होगा। हो सकता है कोई कई दफ़ा ऐसा हो, मेरे साथ ऐसा हुआ है कि मैंने दो दो हफ्ते में कोई काम ही नहीं कर सका, मैं किसी पेपर की एक लाइन नहीं लिख सका, लेकिन उससे नेक्स्ट वीक आए हैं तो वो दो दिन के अंदर ही कुछ इस तरह का काम कर दिया कि बंदा सोच भी नहीं सकता। तो एशिया में मैंने चीज़ नोट की है, ख़ासतौर पर जिन ममालिक के मैंने नाम नहीं, यहाँ पर सुपरवाइज़र भी सुबह आठ बजे आके बैठ जाता है, रात को बारह बजे तक इन्होंने स्टूडेंट्स को बिठाया होता है और एक पब्लिकेशन की रेस लग गई हुई है। ठीक है, इनका कोई इसे इतना गर्ज नहीं है कि आप कोई पेटेंट्स की तरफ जा रहे हैं या आप कोई दुनिया में कोई कमर्शलाइजेशन कर रहे हैं। ठीक है, इंडस्ट्रीज़ के प्रोजेक्ट्स इन्होंने नो डाउट लिए हुए हैं, लेकिन वो भी कोई ऐसा जितना कोई मुझे नहीं लगा कि कोई फ़ायदा मंद है। और ये एक बड़ा एटीट्यूड प्रॉब्लम है कि वो एक स्टूडेंट है, रिसर्चर, उसको सुबह नौ से लेके और रात को बारह बजे तक उन्होंने लैब में बिठाया हुआ है, और चाहे वो गेम्स खेल रहा है, हो सकता है वो म्यूज़िक सुन रहा हो, लेकिन उससे उसकी रिसर्च प्रोडक्टिविटी पे एक बहुत नेगेटिव। रिसर्चर के लिए तो ये है कि उसको एक ठीक है सुपरवाइजर का चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, लेकिन उसको एक खुली छुट्टी दे देनी चाहिए, फिर वो एक प्रोडक्टिव काम कर सकता है। या तो वो प्रोडक्टिव काम करेगा या वो कुछ भी नहीं करके भाग जाएगा। इसमें दो कोई राय मेरी है ही नहीं। ठीक है, तो इसलिए मेरा ये मानना है कि researcher is not a nine to five job. ठीक है, ये ये आपका रात को तीन बजे भी आप, आपका मूड अगर बन गया है तो आपने अपना लैपटॉप ओपन किया है तो आपने हो सकता है उस टाइम टू हंड्रेड पेजेस भी आप अपने किसी रिव्यू पेपर के लिखना है, लेकिन अगर आपका बॉडी और माइंड फ्रेश नहीं है और आपका साथ नहीं दे रहा तो आप चाहे सुबह नौ से लेकर रात को दो बजे तक भी बैठे रहें अपनी लैब में, आपसे एक लाइन भी नहीं लिखी जाएगी, आपसे कोई एक्सपेरिमेंट नहीं लगाया जाएगा, कोई ना कोई एरर्स आएंगे।
बिल्कुल अग्री करता हूँ डॉक्टर साहब आपसे, यानी जो रिसर्च है वो उस रिसर्च में एक एप्टीट्यूड है, एक फ्रीडम चाहिए होती है, तो वो एप्टीट्यूड लैक करता है हम एशियन कंट्रीज में।
बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल मैं इस बात से एग्री करता हूँ। डॉक्टर साहब, आप जो Elsevier के साथ एसोसिएटेड हैं, नंबर ऑफ जर्नल्स हैं, अच्छे इम्पैक्ट फैक्टर के जर्नल्स, उनके आप एसोसिएट एडिटर हैं, तो आप स्टूडेंट्स को क्या ऐसे टिप्स देंगे कि वो अगर अच्छे इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल्स में पब्लिश करना चाहते हैं तो क्या ऐसे जो शॉर्ट टिप्स हैं, शॉर्टकट्स हैं जो ले सकते हैं?
जी। सर पहली चीज़ तो ये है कि स्टूडेंट्स को एक चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए, ठीक है, कि जब उन्होंने एक काम किया है, एक एक्सपेरिमेंटेशन की है या वो मॉडलिंग का काम है, जो भी है वो काम उन्होंने किया है, उस पेपर से ज़्यादा अच्छा वो जो मर्जी रिव्यूअर एडिटर असाइन कर दे, उस पेपर की नॉलेज और उसकी वर्थ जो उसका मालिक है ना, उससे ज़्यादा कोई नहीं जान सकता। और हर पेपर पब्लिश होने के लिए ये जो नॉर्मली आपको आता है कि जी लैक ऑफ नोवेलिटी, हम आपका पेपर डेस्क रिजेक्शन पे, पे बात चली जाती है कि रिजेक्ट कर दी है। अब उसके पीछे की वजूहात मैं आपको बताता हूँ वो क्या है। हमारे यहाँ पे स्टूडेंट्स को एक इशू, एक प्रेशर होता है डेफिनेटली, एक सुपर, क्योंकि मैंने एक चीज़ मानी है खासतौर पे हमारी एशियन कंट्रीज में, आपके सुपरवाइजर के फेस पे तब स्माइल है जब उसको आप एक पेपर पे पेपर दे रहे हो एंड he is happy. और जिस टाइम कोई दो महीने तीन महीने वो चीज़ बंद हो जाए या किसी, क्योंकि रिसर्चर हैं आप, ठीक है, आप रिसर्च कर रहे हैं, उसमें हज़ारों प्रॉब्लम आती हैं, तो उसमें वो सुपरवाइजर के फेस से वो स्माइल चली जाती है, जो कि एक बहुत मेरे हिसाब से गलत चीज़ है। तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हरी में ना, जल्दबाजी में ये भी नहीं देखते कि क्या इस जर्नल के स्कोप में हमारा पेपर आ रहा है या नहीं आ रहा, उसको फ़ौरन से पहले सबमिट कर देते हैं। और उस जल्दबाजी में कुछ छोटे छोटे एरर्स होते हैं। देखें, बीइंग अ एडिटर, अब मेरे पास डेली के जो है रफली, ये अगर मैं चारों जर्नल्स मिलाऊं तो मेरे पास डेली के फोर्टी टू सिक्सटी पेपर्स आते हैं, आ, मतलब एज ए एडिटर, और मैंने उसको फिर आगे रिव्यूअर्स को असाइन करना होता है, ठीक है। और इस काम में भी मुझे इन चालीस पचास पेपर को हैंडल करने में मुझे डेली के दो से चार घंटे चाहिए, जो मैंने अपने काम के अलावा इस काम के लिए मुख्तस किए हुए हैं, जो मैंने देने हैं। तो वहाँ पे अब उस पचास साठ पेपरों में से मैंने दस ही पेपर भेजने होते हैं आगे रिव्यू के लिए, बाकियों को डेस्क रिजेक्ट ही करना होता है। और उसकी वजह क्या है, पेपर प्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं है, ठीक है। एक लाइन लिखी है उसके आगे जो है ना वो पांच पांच रेफरेंस दे दिए हैं, ठीक है, उसकी इंग्लिश को इम्प्रूव नहीं किया गया। और एक आपको पता है वो जो ऑथर इंफॉर्मेशन पैक होता है जो हमारा जर्नल की वेबसाइट पे दिया होता है, उसको पढ़ना गवारा नहीं करते, उसको पढ़े बगैर ही एक अजीब से फॉर्मेट में पेपर जो है ना वो अपलोड कर देते हैं। तो वो तो फिर हमारे लिए भी बहुत ईजी हो जाता है कि जब आप जब आपका पेपर नज़र को ही नहीं अच्छा लग रहा, और इतनी प्रैक्टिस एक एडिटर को हो चुकी होती है पेपर्स देख देख के अपने सामने, कि वो उसके सामने जब पेपर आते हैं तो वो एक नज़र में पता चल जाता है कि यार ये इस पेपर काबिल है या नहीं। बीइंग अ एडिटर मुझे तो नहीं पता कि इस पेपर में नॉवेल्टी है या नहीं है, मैं तो उस फील्ड से रिलेटेड रिव्यूअर आपको असाइन करने हैं और उसके बाद उनका काम है इस चीज़ को जज करना कि ये पेपर इस लेवल का या क्वालिटी का है नहीं। लेकिन मैं स्टूडेंट्स को कहूँगा, एक तो पेपर जमा कराने में जल्दबाजी ना करें, प्रॉपर ऑथर इंफॉर्मेशन पैक जो है ना उसको पढ़ें, और अनदर थिंग, पेपर की जो लुक है और उसकी जो प्रेजेंटेशन है उसको प्रॉपर रखें, तो फिर आपका पेपर के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि वो एडिटर से होकर रिव्यूअर्स तक, और नाइन्टी परसेंट केसेस में ऐसा होता है कि जब एक दफ़ा अच्छे जर्नल्स में जब एक दफ़ा पेपर एडिटर से रिव्यूअर के पास पहुंच जाता है तो रिव्यूअर्स भी इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि क्योंकि ये डेस्क रिजेक्ट पेपर नहीं हुआ और हम तक आया है तो इसमें कोई तो बात है, तो फिर उसमें यह है कि रिव्यू भी फिर जो है ना वो पॉजिटिविटी की तरफ आता है। तो बाकी मैं ये कहूँगा कि जिस इंसान ने अपनी लैब में या सिमुलेशन का या मॉडलिंग का काम किया है या उसका कोई कोई भी कॉन्सेप्चुअल पेपर है, रिव्यू पेपर है, every paper is written for to be publish, उसमें पब्लिश तो होना है कहीं पे, तो कीप पॉलिशिंग it. और उसके लिए आप जिस जर्नल में पेपर सबमिट करा रहे हैं उस जर्नल को के लेटेस्ट पेपर्स को देखें, उसको पढ़ें और आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि वो किस लेवल के पेपर्स हैं और आपका पेपर किस चीज़ में लैक कर रहा है। ये एक छोटी सी चीज़ है।
यानी थोड़ा सा फेस पॉलिशिंग की ज़रूरत होती है, आप पेपर सबमिट करवा रहे हो तो किसी किस्म की जल्दी में ना हो।
बाकी सर बिल्कुल
डॉक्टर साहब बड़ा बेहतरीन टिप दिया आपने।
सिंपल।
डॉक्टर साहब सेशन को हम वाइंड अप करते हैं। यंग रिसर्चर्स के लिए आपका कोई स्पेशल मैसेज हो जो आपके एरिया में आपका करियर, जो जिस करियर को आपने परसू किया इसी को परसू करना चाहें, या ओवरऑल रिसर्च में अगर भी आप एडवाइस करना चाहें तो।
सर यंग रिसर्चर्स के लिए सबसे पहले तो मेरी एडवाइस ये है कि रिसर्च में इस वजह से ना आ जाएं कि मुझे जॉब नहीं मिल रही तो मैंने एम एस कर लिया और अब मुझे जॉब नहीं मिल रही तो मैंने ना phd शुरू कर दी है। तो इसमें ये होगा कि मैंने इसमें देखा सेवेंटी फाइव परसेंट लोग phd की डिग्री को छोड़ देते हैं, वो भी आपका चार पाँच साल ज़ाया हो गए, ठीक है, या आप नहीं कर पाए आपका आपका रिसर्च का, क्योंकि रिसर्च के लिए एक चीज़ चाहिए वो है पैशन। अगर आप में पैशन नहीं है तो ये काम तो बिल्कुल भी हो ही नहीं सकता, क्योंकि रिसर्च की फील्ड ऐसी है जैसे एक मुसलमान को सर्दियों की सुबह फजर के लिए उठ के तो ठंडे पानी से वज़ू करना होता है, तो रिसर्च भी ऐसी, और उसके लिए आपको पैशन चाहिए, ठीक है, उसके लिए आपको दीन का पैशन चाहिए। अगर वो नहीं है तो आप कभी उठ ही नहीं सकते, आपका अलार्म भी बजता रहेगा, आप नहीं उठेंगे। तो इसमें भी आप अगर आपको वाकई कुछ करने का इरादा है या रिसर्च करने का पैशन है तो फिर आप इस फील्ड में आएँ। और मेरी यही ही तजवीज़ होगी आपको कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही कि ये नाइन टू फाइव रिसर्चर की जॉब नहीं है। रिसर्चर का काम है, हमेशा कहता हूँ, ये ट्वेंटी फोर आवर्स की जॉब है और there is no weekend for researcher. We researcher के लिए कोई वीकेंड नहीं है। आपका वीकेंड वो मंडे को भी हो सकता है, वो ट्यूसडे को भी हो सकता है। आपका मूड नहीं काम करने का करा, आप मंडे आपका वर्किंग डे है ट्यूसडे का, मत करें, जाकर रिलैक्स करें। हो सकता है वही काम आप सैटरडे या संडे को कर लें। मेरा और मैं खुद भी अपने ऊपर ये इम्प्लीमेंट करता हूँ।
ठीक है, मैं मैं आज भी अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ कि अगर अगर मुझे ज़रा सा लगता है कि मैं ये काम नहीं कर सकता, मैं उधर ही उसको स्टॉप कर देता हूँ, अपने आप को रिलैक्स करके फिर उसमें।
बिल्कुल ठीक
और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनके अपने सुपरवाइजर्स के साथ इख्तलाफ हो जाते हैं, तो बराए मेहरबानी मेरा ये मानना है कि जो आपका रिसर्च सुपरवाइज़र है ना, ठीक है, अनलेस कि उसकी डेथ ना हो जाए, अगर वो जिंदा है, ठीक है, और अगर वो यंग है, तो एक मेरी बात याद रखिएगा कि आफ्टर your graduation आपका phd सुपरवाइज़र और आप एक ही कश्ती के मुसाफिर हैं, आपने एक ही कश्ती में चलना है। तो अगर कोई किसी भी किस्म की अपने रिसर्च सुपरवाइज़र से कोई प्रॉब्लम है या आपको रिसर्च एरिया पसंद नहीं आ रहा, तो उसको बिल्कुल बिगनिंग में ही खुश असलूबी से हल करके तो अपने लिए अपना मुतलका सुपरवाइज़र ऐसा लें जिसमें जिस फील्ड में आपका इंटरेस्ट भी हो और आपको पता हो कि मैंने प्रोग्रेस करनी है, बजाय इसके कि आप एक रॉन्ग इंसान चूज कर लें और एट the and जब आपकी phd हो जाए तो आपके कुछ ऐसे ताल्लुकात हों कि आप एक दूसरे की ईमेल का जवाब भी ना दें, फ़ोन का जवाब भी ना दें। बट the thing is आपका आपके सुपरवाइज़र के साथ एंड तक किसी ना किसी मामले पे, क्योंकि वही बात है, जब आपकी फील्ड ही सेम है तो आप एक ही कश्ती के मुसाफिर हैं, तो वो आपका कोई ना कोई उससे पाला पड़ता रहना है।
जी।
तो इसलिए ये ये कुछ जो है ना टिप्स हैं मेरी तरफ से जो यंग रिसर्च।
डॉक्टर साहब, बहुत इंपॉर्टेंट बात कही आपने एट the end, यानी आपको सुपरवाइजर के साथ बहुत अच्छे टर्म्स होने चाहिए and this is a life time relationship. आपको इस चीज़ का as a student, not as a supervisor, as student आपको इस चीज़ का ख्याल रखना होता है।
Definitely definitely
डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने आज के सेशन के लिए हमें वक्त दिया और आपके ये छोटे छोटे वेरी यूजफुल टिप्स, उम्मीद है हमारे जो यंग रिसर्चर्स जो इस एरिया में काम करना चाहते हैं उनके लिए बहुत यूजफुल होंगे।
बिल्कुल।
Thank you very much doctor साहब।
Thank you very much sir.